ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। बड़ी खबर आपको बता दें, जहां नीट पेपर लीक का मुद्दा गरमाया हुआ है और अब इस पर राजनीतिक प्रतिक्रियाएं भी आनी शुरू हो गई है। तो NEET परीक्षा धांधली मामले पर सियासी घमासान मचा हुआ है। बिहार में पक्ष और विपक्ष के बीच बयानबाजी तेज हो गई है, एक दूसरे पर गंभीर आरोप लगाए जा रहे हैं। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं बिहार से, जहां खुद को छात्रों का सभी, चाहे वो पक्ष के लोग या फिर विपक्ष के, सभी छात्रों का खुद को हितैषी बताते हुए एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं। तो बिहार में सियासी बयानबाजी तेज हो गई है।
जा रहा है, जांच करेगी और जो लोग जांच करेंगे उसमें जो सही निकलेगा, ऐसे ही आरोप लगा देना, मनगढ़ंत बात कह देना उचित नहीं है। और कुछ लोग ज़्यादा बोलने के लिए जाने जाते हैं और खबरों में बने रहने के लिए सब बात बोलते रहते हैं, बदनाम करने के लिए। तो हम कहेंगे जांच हो, जांच में जो सही निकलेगा उस पर कार्रवाई।
आर्थिक अपराध शाखा बगैर कोई माननीय न्यायालय के निर्देश के स्वतः संज्ञान लेकर के जिस तरीके से तत्पर होकर कार्रवाई किया है और जिस ढंग से गिरफ्तारियां हुई है, तो रसूखदार लोग तो इसमें पकड़े गए हैं। ये तो गंभीर मसला है। छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ करना और खिलवाड़ के नाम पर आप छात्रों के गला घोट दीजिएगा, तो अगर ये साक्ष्य पर्याप्त हैं तो निश्चित रूप से ये गंभीर विषय है। और इसने केवल न बिहार को कलंकित किया है बल्कि छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ किया है। ऐसे लोगों को सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए।
और ब्यूरो चीफ अमित सिंह इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अमित, नीट पेपर लीक मामले का खुलासा हुआ, ये छात्रों के भविष्य के साथ सीधे सीधे खिलवाड़ है, लेकिन देखिए इसका फायदा उठाने की कोशिश हो रही है, चाहे वो पक्ष के लोग हो या फिर विपक्ष के, सभी अपनी अपनी सियासी रोटियां सेक रही है इस मामले पर।
बिल्कुल रश्मि, देखिए कितना गंभीर मामला है और छात्रों के भविष्य से बेशक जुड़ा हुआ मामला है।
जी।
जिस तरीके से ये कांड हुआ है, इसको, इसको लेकर छात्रों के अंदर उहापोह की स्थिति है। पूरे देश भर में इसको लेकर छात्र काफी परेशान है कि आखिर क्या होगा, उनका भविष्य कैसा होगा। और इस पूरे प्रकरण में जिस तरीके से एक मास्टरमाइंड सामने उभर कर आया है जिसका नाम सिकंदर यादवेंदु है, अब उसके जरिए सियासत तेज हो गई है। जो सत्ता सत्तारूढ़ पार्टी है उसके नेता ये कह रहे हैं कि इनके तार जो है वो आरजेडी से और तेजस्वी यादव की तरफ इशारा करते हुए, नेता प्रतिपक्ष की तरफ इशारा करते हुए कहा जा रहा है कि इनके संबंध जो है, जो मास्टरमाइंड के संबंध आरजेडी के से ताल्लुक रखते हैं और कहीं ना कहीं तेजस्वी यादव के आ, साथ उनके संबंध जोड़े जा रहे हैं। इस पर आरजेडी की तीखी प्रतिक्रिया है। आरजेडी के नेता ये कह रहे हैं कि बिना वजह कोई, बिना जांच के रिपोर्ट के बाद किसी के साथ इसका संबंध जोड़ देना और केवल वो उस जाति विशेष का हो, इसके साथ सभी समूचे समाज को इस पर उंगली उठाना ये कहीं भी सही नहीं है। तो एक तरीके से कह सकते हैं कि एक तरफ छात्रों के भविष्य का सवाल है तो दूसरी तरफ सियासत तेज हो गई है और सियासत इस कदर बढ़ी है कि दोनों ही पक्ष की तरफ से आरोप प्रत्यारोप शुरू हो गए हैं। और अब कुछ मिनटों बाद जेडीयू एक बड़ा प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाला है। जिस तरीके से नीट पेपर लीक कांड मामले में खुलासे हुए हैं, जो गिरफ्तारियां हुई हैं, जो पूछताछ में खबरें छन के आ रही हैं, उसके बाद अभी कुछ समय बाद यहां प्रेस कॉन्फ्रेंस जेडीयू दफ्तर में होने वाला है और इसमें भी जानना बेहद जरूरी है कि क्या कुछ इस खुलासे से जुड़ी हुई चीजें जेडीयू पेश कर रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं इस पूरे मामले को अब सियासी रंग दिखना शुरू हो गया है।
जी।
जिस तरीके से लोग पकड़े गए हैं, जो लोग इसमें शामिल हैं इस कांड में, उनके जरिए अब दोनों ही पक्ष यानी जो सियासत है वो तेज हो गई है, दोनों ही पक्ष से आरोप प्रत्यारोप शुरू हो गए हैं। तो रश्मि, ये देखना काफी दिलचस्प होगा कि क्या कुछ जेडीयू के इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर क्या कुछ खुलासे होते हैं।
जी।
लेकिन महत्वपूर्ण यह है कि जो छात्रों का भविष्य है इसकी चिंता किसी को नहीं, सबको अपनी अपनी सियासत की फिक्र है।
बिल्कुल अमित, और इस वक्त ऐसे गंभीर मामले पर इस तरह से बयान देना क्या ये उचित है? क्योंकि इस वक्त जरूरी ये है कि जो दोषी है उसे पकड़ा जाए, उस पर कार्रवाई की जाए, क्योंकि ये सिर्फ अभी की बात नहीं है, आगे भी जो बच्चे नीट की परीक्षा में शामिल होंगे उनका भी भविष्य इससे जुड़ा हुआ है। तो जो तार है, जो माफिया है, उनकी गिरफ्तारी बेहद जरूरी है इस वक्त।
बिल्कुल, जिस तरीके से छात्रों का भविष्य और छात्रों से पूछताछ की गई, कई छात्रों से ये पूछा गया कि क्या कुछ आ, उनके साथ जो हुआ, जो इस पेपर लीक कांड से जुड़े हुए जो भी तथ्य हैं वो खंगालने की कोशिश आर्थिक अपराध इकाई जो है बिहार की वो खंगालने में लगी है। लगातार कल दिन भर पूछताछ चली और जिस तरीके से जो तथ्य सामने आने हैं उसके बाद और ज्यादा जो है वो तथ्य जुटाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन इस बीच जो सियासत तेज हुई है ये साफ लगती है कि जो सियासतदार लोग हैं वो अपनी अपनी रोटी सेकने में लगे हैं।
जी।
रश्मि, महत्वपूर्ण यह है कि छात्रों का भविष्य का क्या होगा, नीट की परीक्षा में जो गड़बड़ियां हुई हैं क्या सभी लोग उसके गिरफ्त में आएंगे, क्या कुछ कार्रवाई होती है, ये बेहद महत्वपूर्ण है।
जी। बिल्कुल अमित, जेडीयू के मुख्य प्रवक्ता नीरज कुमार ने जिस तरह से बयान दिया और आरजेडी पर उन्होंने नीट पेपर लीक से तार जुड़े हुए रहने की जो बात उन्होंने कही है और अभी से कुछ मिनटों बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होना है जिसकी जानकारी आपने दी, क्या लग रहा है, क्या जेडीयू इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ खुलासा करेगी?
बिल्कुल, जो जानकारी मिल रही है kashish news के पास है, इसमें जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होना है ये दरअसल ये press conference NEET paper leak कांड से जुड़ा हुआ है, जिसके अंदर जो गिरफ्तारियां हुई हैं, जो मास्टर सिकंदर यादवेंदु का नाम सामने आया है, उसके आ, उसके पीछे की कहानी, उसके किसके साथ तार जुड़े हुए हैं, कहां कौन इसके पीछे लगा हुआ है, किसको फायदा पहुंचाने की कोशिश है, सारे मुद्दों को लेकर यह प्रेस कॉन्फ्रेंस किया जा रहा है।
जी।
महत्वपूर्ण यह है कि जिस तरफ इशारा किया जा रहा है, यानी कि वो नेता प्रतिपक्ष और आरजेडी की तरफ इशारा किया जा रहा है, क्या कुछ खुलासे होते हैं, ये महत्वपूर्ण है कि आखिर किनके साथ किनके तार जुड़े हुए हैं।
जी।
लेकिन ये बात जरूर कह सकते हैं रश्मि कि पूरे मामले को अब सियासी रूप दिया जा रहा है, जो छात्रों के भविष्य से कोई मतलब नहीं है। छात्र के भविष्य जो है वो काफी संकट में दिखाई पड़ रहे हैं, क्योंकि सबसे उच्च जो परीक्षा है उसमें इस तरीके से मामले सामने आ रहे हैं, तो ये काफी गंभीर मामला है।
बिल्कुल गंभीर मामला है अमित, और ऐसे में जरूरी ये है कि सियासत को थोड़ा अलग रखकर बच्चों के भविष्य पर ध्यान दिया जाए और जो भी इसमें माफिया है उन पर कार्रवाई हो। बहुत शुक्रिया अमित आपका, और जेडीयू की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर भी नजर बनाए रखिए, देखना होगा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कुछ कहा जाता है।